हेलो साथियों, थंबनेल पर आपने जरूर देखा होगा कि anil Kapoor साहब क्यों इतने एनर्जेटिक होते जा रहे हैं। दिनों दिन anil Kapoor साहब जो कि हिंदी फिल्म सिनेमा के बहुत बड़े सुपरस्टार हैं, वो क्यों हर दिन जवान होते जा रहे हैं, या मैं कहूं कि हर दिन क्यों Young होते जा रहे हैं। जब भी उनको देखते हैं तो बहुत ज्यादा वो एनर्जेटिक लगते हैं। ऐसा क्या है, वो क्या खाते हैं, वो क्या पीते हैं, वो क्या करते हैं कि वो हर दिन हमेशा खूबसूरत लगते हैं या हमेशा Young लगते हैं। आज मैं आपको वो सीक्रेट बताने वाला हूं। मैं अगर आपसे ये कहूं कि आप सुबह-सुबह उठें और सुबह-सुबह जैसे ही आप उठे आप अपने दोस्त से मिले और दोस्त ने आपसे ये कहा, अरे विवेक आज तू बीमार लग रहा है, और आपने कांच में जाके देखा, अरे वाकई में थोड़ा बीमार लग रहा हूं। आपने बार-बार सुबह से लेकर शाम तक मैं बीमार लग रहा हूं, अरे मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, अरे उसने ये कैसे कहा कि मैं बीमार लग रहा हूं। बार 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 आप बीमारी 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 से रिलेटेड कुछ थॉट्स हैं उनको आप रिपीट करते हैं और शाम तक आते आते आपको फिर डॉक्टर के पास जाना होता है कि साहब आज सुबह से कुछ ऐसा महसूस हो रहा है कि मैं बीमार हूं, सुबह से कुछ ऐसा महसूस हो रहा हूं है कि मैं थका हुआ हूं। क्या जब आप सुबह उठे थे तब आप बीमार थे? तब आप बीमार नहीं थे, तब आप बिल्कुल हेल्दी थे और बहुत अच्छी तरह से आप अपने बिस्तर से उठे थे। लेकिन जैसे ही आपने एक विश्वास बना लिया, और वो विश्वास किसका था? वो विश्वास आपके दोस्त ने आपके दिमाग में बिठा दिया कि अरे तू तो बीमार लग रहा है। बस यही सीक्रेट है anil Kapoor साहब का। आपने auto suggestion के बारे में जरूर सुना होगा, और auto suggestion क्या होता है? auto suggestion एक प्रेजेंट टेंस में कहा गया एक वाक्य है, एक सेंटेंस है जो प्रेजेंट टेंस में कहा जाता है, और जैसा इंसान बनना चाहता है वो वैसा ही वो सेंटेंस कहता है। मैं बहुत ज्यादा बीमार हूं, मैं बहुत ज्यादा मनहूस हूं, मैं बहुत ज्यादा मायूस हूं, मेरी याददाश्त दिनों दिन कम होती जा रही है। आप अगर बार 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 ऐसा कहते हैं तो क्या होगा? तो होगा यह कि आपको वाकई ऐसा लगेगा कि आपकी याददाश्त कम हो गई है, आपको ऐसा लगेगा कि वाकई आप बीमार हो गए हैं, आपको लगेगा कि वाकई मैं जहां भी जाता हूं वहां पर काम खराब ही हो जाता है, मतलब कि मैं मनहूस हूं। auto suggestion दो प्रकार के होते हैं, एक negative auto suggestion और एक positive auto suggestion.
negative auto suggestion जाने या अनजाने हम अपने दिमाग को, हम अपने मन को दे रहे होते हैं। आप खुद इमेजिन करें कि अभी जिस समय आप वीडियो देख रहे हैं और कल इसी समय तक, मतलब कि 24 घंटे में आप जो भी विचार अपने आप को दें या जिन बातों को अपने आप के लिए कहें, वो थोड़ा सा इमेजिन करें कि आप क्या कहेंगे, क्या कहने वाले हैं, आपने क्या कहा है, केवल उसको आप याद रखें। और आप याद रखेंगे तो आप ये पाएंगे कि आप बहुत सारी चीजें अपने आप को निगेटिव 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 कहते हैं। अरे मैं नहीं कर सकता हूं, मेरे से ऐसा नहीं होगा, अरे मैं हार चुका हूं, ऐसे बहुत सारे सेंटेंसेस आप अपने आप को कहते हैं और कुछ समय के बाद वो रियलिटी बन जाते हैं। और एक समय ऐसा आता है कि बस आप जो सोचा आपने था, आप जो निगेटिव कह रहे थे, आप बिल्कुल वैसे ही हो जाते हैं। अब दूसरा जिसे कहते हैं positive auto suggestion, और positive auto suggestion आपको देना पड़ेगा। positive auto suggestion आपको सोसाइटी में मिलते नहीं हैं, आपके घर में, आपके फैमिली में, या मैं कहूं कि आपके स्कूल में या आपके कॉलेजेस में सब आपको कहेंगे अरे तू ये नहीं कर सकता, तू ये नहीं कर सकता। वहां पर positive auto suggestion या पॉजिटिव चीजें आपके मन में कोई भी नहीं भरता है। इसलिए आपको खुद auto suggestion का मतलब क्या है? आत्म सुझाव आपको खुद को देना है, और खुद को देना है कुछ पॉजिटिव चीजें, खुद को देना है कुछ ना कुछ पॉजिटिव थॉट्स। और वो पॉजिटिव थॉट्स जब आप बार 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 रिपीट करते हैं तो आपका जो subconscious mind है वो उस पर विश्वास कर लेता है। और जिस चीज पर विश्वास कर लिया जाता है आप उसको फिर रिपीट करते हैं तो वो आपकी असलियत बन जाती है। और बस अब चमत्कार होता है। वो चमत्कार anil Kapoor साहब जैसा हो सकता है, वो चमत्कार अमिताभ बच्चन साहब जैसा हो सकता है, या वो चमत्कार कोई भी सक्सेसफुल लोग जिसको आप सक्सेसफुल मानते हैं उनके जैसा हो सकता है। क्योंकि कोई भी सक्सेसफुल बना है उसके पीछे उसके खुद के auto suggestion है। अभी हम केवल और केवल anil Kapoor साहब की बात कर रहे हैं। anil Kapoor साहब को आप देखेंगे, anil Kapoor साहब को आप सुनेंगे, उनके इंटरव्यू सुनेंगे तो वो एक बात जरूर कहते हैं, वो ये जरूर कहते हैं कि I am the best. ऐसा लोग उनके बारे में कहते हैं कि जब वो अकेले में होते हैं, वो जब कहीं ना कहीं मन में या जोर से वो अपने I am the best, Anil you are doing good, Anil सब कुछ अच्छा है, अनिल तुम बहुत खूबसूरत हो, अनिल तुम बहुत अच्छा कर रहे हो, और बस वो अपने आप को auto suggestion दे रहे हैं। और फिर क्या होता है कि हम लोगों को कहते हुए आपने सुना होगा, सर आप बहुत खूबसूरत लग रहे हैं, anil Kapoor सर आप बहुत हैंडसम लग रहे हैं।
क्या anil Kapoor साहब आपके या मेरे कहने से हैंडसम हुए हैं? आपके या मेरे कहने से एनर्जेटिक लग रहे हैं? नहीं। उन्होंने खुद को एनर्जेटिक बनाने के लिए, उन्होंने खुद को Young बनाने के लिए, उन्होंने खुद को इतना मजबूत और इतना अच्छा बनाने के लिए खुद को सजेशंस दिए हैं। इसलिए सजेशंस दीजिए और वो सजेशन जो कि पॉजिटिव हैं। I am healthy, I am happy, I am positive. आप सोच कर देखिए, ऐसा करिए कि आप आंख बंद करिए और आप कहिए I am healthy. आप आंख बंद करके कहिए कि I am positive. और जैसे ही आप पॉजिटिव कहते हैं, जैसे ही आप हेल्दी कहते हैं, तो आपकी बॉडी मूवमेंट जो होती है वो पॉजिटिव जैसी होती है। आपकी बॉडी मूवमेंट आपको कहीं ना कहीं अच्छा फील करवाती है। अब आप खुद देखें कि एक सेकंड के लिए, दो सेकंड के लिए आपने कहा, अगर आप इसको बार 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 रिपीट करेंगे तो आपका subconscious mind उस पर विश्वास कर लेगा कि भाई साहब ये बिल्कुल वैसा ही होना चाहता है जैसा ये कह रहा है। और बस subconscious mind कहेगा तथास्तु, मतलब कि हो जाए। और अब आप देखें क्या होगा। यदि आप पॉजिटिव सोचेंगे तो वैसा ही होगा और यदि आप निगेटिव सोचेंगे तो वैसा ही होगा। यही है auto suggestion का कमाल। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, आपको ऐसा लगा हो कि ये वीडियो दूसरे लोगों तक शेयर किए जाने जैसा है, तो आप इसको शेयर करें। और यदि आप इस चैनल पर नए आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहां पर कुछ ऐसे ही अच्छे वीडियोस आपको मिलते रहते हैं। Thank you, thank you very much.